हेलो देखने में बहुत ही छोटा शब लग रहा है बद ये उतना ही इंपोर्टेंस रखता है किसी सेंटेंस में मैं आपको बता दूँ जैसे एक मानव शरीर का बिना आत्मा का वो शरीर का कोई मतलब नहीं होता है वो ब्यार्थ होता है ठीक वैसे ही किसी सेंटेंस में बिना वर्ब का वो सेंटेंस बिलकुल अधूरा होता है बिन मतलब का होता है इससे आप समझ सकते हैं कि किसी सेंटेंस में एक वर्ब का कितना इंपोर्टेंस होता है Verb अपने आप में इतना powerful होता है कि वो अपने आप में एक sentence है मैं आपको एक example से बताता हूँ Suppose मैं यहाँ लिखता हूँ They go to school यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एक verb है और यह जो कि एक subject है और यह जो कि एक compliment part है यहाँ पे यह verb कितना powerful है आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर मैं इस day को erase कर दूँ इसे मिटा दूँ तो school को भी मिटा दूँ तो भी यह अपने आप में अगर मैं इसे full stop दे दूँ तो भी अपने आप में sentence है Go, come, sit यह सारे एक sentence है क्योंकि यह पूरा complete meaning व्यक्त करता है, बता सकता है तो यह होता है importance एक verb का इसे लिए यह topic बहुत ही important होने वाला है जिसमें हम लोग verb को पूरे detail में जानेंगे कि verb होता क्या है किस situations में हम इसे use करते हैं किस-किस form में हम इसे use कर सकते हैं बिल्कुल basic level से लेके advanced level तक हम verb को बिल्कुल detail में discuss करने वाले है तो make sure कि यह वीडियो आप पूरे end तक देखिए ताकि verb के बारे में कहीं भी कोई भी किसी तरह का आपका confusion बिल्कुल ला रहे है तो चलिए सुरू करते हैं verb होते क्या है simply देखिए verb क्या होता है verb का definition है it denotes an action or state of being in a sentence मतलब किसी sentence में verb क्या दर्शाता है एक action को दर्शाता है मतलब काम को दर्शाता है या फिर state of being मतलब होने की स्थिती को दर्शाता है होने की स्थिती मतलब अवस्था को दर्शाता है क्या वो अवस्था present का है क्या वस्था past का है क्या वो अवस्था future का है यही दर्शाता है या तो एक्षन आनि काम को बताएगा या फिर होने की अवस्था को बताएगा किसका subject कौन सा काम करना होता है यह बताता है और वही word word कहलाता है या फिर subject किस इस्थिती में है कौन सी अवस्था में है यह बताता है तो उसी word को हम लोग word कहते हैं detail में हम लोग example से बिल्कुल अच्छे से समझते हैं first example है हमारा Ramesh plays football Ramesh football खेलता है क्या हुरा है खेलने का तो यह word place मतलब खेलना तो यह word क्या है verb क्योंकि यह काम को बता रहा है जो रमेश कर रहा है रमेश क्या है खेलने का काम कर रहा है इस लिए place word जो है यह word word है अगला sentence है म्हारे पास you are driving a car तुमें कार चला रहे हो यहां पर काम क्या हो रहा है चलाने का क्या कर रहा है कार चला रहे हो तो यहां कार चला रहे हो जो है यह word जो है वर्वर्ड है क्योंकि काम होता हुआ हमें यहां दिख रहा है अगेर देखिए next sentence में I have written a novel मैंने एक novel लिखा है यहां पर काम क्या हो रहा है लिखने का क्या किया है मैंने एक नॉडल लिखा है तो यहां लिखा है जो वर्ड है यह एक वर्ब है ज्यान देखें कि जब भी किसी सेंटेंस में वर्ब एक से जाता हो तो वह वर्ब फ्रेज क्या लाता है जैसे आर ड्राइबिंग वर्ब फ्रे Si is een amazing dancer. वह एकleadereden dancer है यहाँ एक्षण देख रहा है काम होता हुँआ देख रहा है कोई काम हुँआ होता हुँआ नहीं देख रहा है हमें Si जो कि एक verb ऐसकी स्थिती की पताचल रहा है कि वह एक двम dancer है present अवस्था में हमें उसकी स्थिती पता चल रहा है कि वो एक बहत्री डानस है है, तो यहां जो है वर्ड है यह वर्ब है, यहां यह वर्ब है, अगला sentence देखिए, he was a good man वो एक अच्छा इंसान था यहां देखिए, एक्षन का पता चल रहा है बिल्कुल नहीं चल रहा है, यहां हमें क्या पता चल रहा है, किसी के होने की स्थिती का, किसी के होने की स्थिती का, ही, जो की एक सब्जेक्ट है, उसकी स्थिती अवस्था को बता रहा है, कि वो एक अच्छा इंसान था, है नहीं, था, यह उसके past अवस्था के बारे में हमे यह वर्ड वर्ड है, अगला देखिए, we shall be there by 10 o'clock, 10 बज़े तक हम लोग वहाँ होंगे, यहाँ देखिए क्या हो रहा है, वहाँ होंगे, यहाँ एक्सल का हो रहा है, पता चल रहा है, बिल्कुल ही पता चल रहा है, अवस्था बता रहा है, shall be, कि हम लोग वहाँ होंगे, future क है, राम can speak English, राम, English बोल सकता है, यहाँ काम क्या हो रहा है, बोलने का, तो यहाँ देखिए, काम हो रहा है, बोलने का काम हो रहा है, बोल सकता है, तो पूरा जो हाँ, can speak जो हर फ्रेज है, यही हमारा यहाँ वर्ड है, तो यह सारे वर्ड होते हैं, वर्ड किसी भी sentence में, म परफ्स होते हैं मैंने प्रिवیस विडियो बता रखा है तो यह होते हैं किसी भी सेंटेंज के बेसिक तीन पाड उस में से आज मों डिसकुर्चिन करने हैं वह वर्ब पार्ट का तो हमने देखा हैं यह सारे वर्ब है बस आप इतना याद रखें कि किसी sentence में verb को find कैसे करेंगे find simply आपको ऐसे करना है कि आप देखिए कि उस sentence में जो हमारा subject है वो कोई काम कर रहा है और जो काम कर रहा है वो कौन सा word है जो दिखा रहा है कि काम कर रहा है तो वो काम करने वाला word जो action word है वही कहलाएगा verb या फिर अगर वहां काम नहीं हो रहा है तो आप यह देखिए कि वो subject उस sentence का subject वो किस स्थिती में है किस वस्तों स्थिती में है कौन से अवस्था में है वो अवस्था बतलाने वाला शब्द ही जो है वो कहलाता है verb जैसे यहां मैंने देखा था place, are driving, have written यह सारे action बता रहा है यहां काम करता हूँ दिख रहा था हमें इसलिए verb है अगला में देखिए wash, shall be, is यह सारे जो है अवस्था बता रहा था अगेर यहां can speak एक्शन बता रहा था इसी तरह यह तो वो action word होगा या फिर वो किसी state को बताने वाला word होगा अब हम लोग देखते हैं verb का categorization को तो chart को देखिए आप, इसमें आपको दिख रहा होगा verb का एक broad categorization है यहां पर, आप देख शकते हैं verb जो है basically दो parts में divided हैं जिसका first part को हम लोग main verb या principal verb कहते हैं और दूसरा जो second part है हमारा, वो part है helping verb या auxiliary verb भी हम इसे कहते हैं तो verb का mainly दो kinds हैं यहां पर, दो types है, main या principal verb या helping verb या auxiliary verb अगेन आप यहां देखिए main verb का अलग-अलग categorization किया गया है first categorization इसका देखिए stative या state verb बहुत कहते हैं उसे और दूसरा है dynamic या action verb कहते हैं पहले हम लोग इसे एक-एक करके समझेंगे उसके बाद देखिए transitive, intransitive verb है उसके बाद finite, non-finite verb है और फिर इसका दीस चौथा categorization है regular या weak verb या irregular या strong verb अगेन आप अगर helping या auxiliary verb की तरफ जाए तो वहां आप देखेंगे इसका दो पार्ट होते हैं primary auxiliary और model auxiliary primary auxiliary में हमारे पास तीन टाइप का primary auxiliary verbs हैं to have verbs हैं and to do verbs हैं to be verbs में कौन-कौन से verb में हमारे पास is, are, am जो की present form show करता है was, where जो की past form show करता है being, being इसका participle और past participle form है अगेन आप देखिए to have verb में have, has और had है जिसमें से have, has present form show करता है और had past form के लिए हम लोग use करते हैं और आखिर में तीसरा had to do जिसमें do or touch present form में है और deep past form में हम लोग use करते हैं ठीक उसके तरफ model auxiliary में हमारे पास total 13 models को हम लोग देखने वाल हैं जिसमें can, may, shall, will, must, could, might, should, would, out to, used to, their, need यह सारे model verbs हैं तो यह है बिल्कूल एक broad categories जिसमें हम लोग बिल्कूल वीडियो के part wise में देखेंगे एक-एक करके अब हम इसमें देखने वाले हैं कि main verb और helping verb कहते किसे हैं तो मैं आपको बता दू जो मैंने अभी बताया अभी आपको तो यह हमेशा आप याद रखेंगे दूसरे sentence में देखिए जो हमारे पास आया है और यह हमारा helping verb हो गया okay helping verb का definition सी होता है helping verbs are those verbs which help main verb to complete the sentence okay तो यहां पर helping verb का काम ही होता है help करना main verb का इसलिए helping verb या observing verb भी कहते हैं तो यहां एक are helping verb है driving का help करता है sentence को complete करने के लिए वैसे ही इसे sentence में I have written a novel में written main verb है क्योंकि यह मुख के काम को दिखा रहा है लिखने का और दूसरा उसके support में उसके help में आया हुआ है have verb जो एक helping verb है help कर रहा है main verb का sentence का complete meaning को बताने के लिए again यहां पर देखिए she is an amazing dancer यहां पर each एकलावता बर्ब है इसके अलावा कोई बर्ब नहीं है तो helping verb ही वहां main verb जैसा function कर रहा है इसलिए वहां helping verb नाओ के main verb जैसा use वहां पर है अगर कोई main verb नहीं है helping verb भी main verb है तो इसलिए यहां यह main verb है हमारा again वहसे ही देखिए he was a good man एकलावता helping verb है एक ही है इसलिए यह main verb है हलाकि है helping verb यह main verb जैसा use वहां इसलिए main verb है यहां भी देखिए we shall be there by channel clock यहां दो verb है shall और be अब यहां देखिए we है main verb होने की स्थिति को बता रहा है इसलिए यह main verb है इसके साथ जो मदद करने के लिए help करने के लिए shell वह helping verb में आँ है इसलिए shell helping verb हो गया और be main verb हो गया again आप देखिए I can speak English यहां speak मुख्य के लिए main verb है इसलिए यह speak main verb कहलाएगा इसके मदद करने के लिए can आया है जो बता रहा है इसके complete sense को इसलिए यह helping verb होगा तो यह होते है basic difference helping verb और main verb में आप याद रखें कि helping verb जो है वो main verb की मदद करता है और main verb किसी sentence में subject क्या कर रहा है यह बताता है या फिर subject की क्या स्थिती है यह बताता है तो यह थे हमारा verb जिसे हमने देखा कि verb होते क्या है वर्ब के broad categorization में हमने देखा कि main verb कितने तरह के होते हैं हमने अभी देखा कि main verb किसे कहते हैं helping verb किसे कहते हैं और किसी sentence में verb को find कैसे करते हैं अभी के लिए बस इतना ही क्योंकि video बहुत जादा लंबा हो जाएगा इसे हम part wise video में लाएंगे आगे हम लोग देखने बने हैं कि main verb में जो हमने अभी डाइनमीक या एक्शन वर्ब या स्टेट या स्टेटिव पढ़े उसके बाद finite, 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 transitive, intransitive इन सारे को broad way में एक detailed way में हम लोग next video में कवर करेंगे और फिर helping verb को वैसे ही next video में कवर करेंगे तो अमेद करता हम वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आप प्लीज इसे like करें, share करें और ऐसे ही important और useful वीडियो के लिए चैनल को subscribe करें जल्द ही हमारी मुलाकातों में एक next video lecture के साथ तब तक के लिए stay safe, stay healthy